हेलो फ्रेंड्स, मैं Noratram Loroli और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Ambedkarite People's Voice. दरअसल आपको देख बता दें कि भारत की ओर से एक एयर स्ट्राइक की गई थी और उसके बाद पाकिस्तान के कुछ विमान भारत की तरफ बढ़े। अगले दिन 26 तारीख को यह घटना हुई। 27 फरवरी को कुछ विमान भारत की तरफ बढ़े और उनका पीछा करते हुए भारत के विमान पाकिस्तान की तरफ गए और उनके अंदर से एक जो विमान था वो हमारा क्रैश हो गया था वडगांव के अंदर, जिसके अंदर हमारे पायलट है वो शहीद हो चुके थे, जिसके अंदर उत्तर प्रदेश के पंकज कुमार भी मथुरा के शहीद हुए हैं। और इसके अलावा एक ऐसा था जो क्रैश हुआ, उसके जो पायलट थे, पायलट अभिनंदन, वो हम लोगों के बीच से एयरफोर्स के जाबाज कमांडर अभिनंदन है, वो एयरफोर्स में क्रो क्रैश होने के बाद अपने जो पैराशूट था उसकी मदद से वो नीचे कूदे, लेकिन वो संयोगवश या दुर्भाग्यवश पाकिस्तान की जम, ज़मीन पर है वो कूद गए थे। उसके बाद से पूरे देश के अंदर जहां तमाम लोगों ने अभिनंदन सिंह को वापस लेने के लिए सेना का और जो सरकार है उस पर दबाव बना रहे हैं, सेना का आभार जता रहे हैं कि कम से कम सेना के जो जवान हैं उनकी काबिलियत जो तारीफ थी वो की जानी चाहिए, लेकिन सरकार पर दबाव बनाया जा रहा है कि पाकिस्तान से जैसे भी तैसे करके भी हमारे सैनिक अभिनंदन सिंह को वापस लाया जाए। लेकिन इस देश ने पहली बार ऐसा प्रधानमंत्री देखा होगा, इस देश के अंदर ये पहली बार हुआ होगा, सत्तर सालों की आजादी के बाद ये पहली बार हुआ है कि एक जवान, भारत का एक जाबाज जवान पाकिस्तान की गिरफ्त में है और देश तनावपूर्ण स्थिति के अंदर है। सेना की जो बॉर्डर है उस पर लगातार पाकिस्तान की ओर से फायरिंग की जा रही है और सेना का जो जवान है वो डट कर पाकिस्तान की सीमा पर खड़ा है। लेकिन हमारे देश के प्रधानमंत्री उर्फ प्रचार मंत्री अपने बुत पर खड़े हैं। जी हां, आज जहां तमाम विपक्षी दलों ने यह ऐलान कर दिया कि हम किसी भी प्रकार का कोई भी कार्यक्रम नहीं करेंगे, यहां तक कि आरजेडी के राज्यसभा सांसद मनोज झा ने तो यह भी कह दिया कि सभी राजनीतिक दलों को अपने एक पखवाड़े तक जितने भी राजनीतिक कार्यक्रम है उनको स्थगित कर देना चाहिए। लेकिन बीजेपी के प्रचार मंत्री उर्फ देश के प्रधानमंत्री मनमोहन नरेंद्र मोदी आज भी अपने बुत को मजबूत करने लगे थे, जहां देश का तनावपूर्ण माहौल है। और आपको बता दें कि कल जैसे ही अभिनंदन सिंह के गायब होने की खबर आई, उनके लापता खबर होने की आई, उस समय भी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक ऐप का लॉन्च कर रहे थे और तमाम विपक्षी दल है उस समय ये मंथन कर रहे थे, देश की जो चिंता है, हालात है, उस पर एकजुटता के साथ है, उनका चिंता व्यक्त कर रहे थे, उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री अपने ऐप का उद्घाटन कर रहे थे। तो इससे साफ़ नज़र आता है कि देश की चिंता किसको है और देश की चिंता किसको नहीं है। इसी के साथ आपको एक और बयान हम आपको बताते हैं कि जो बीजेपी के मंत्री है केंद्रीय और बिहार के नेता है गिरिराज सिंह, उन्होंने बयान दिया है कि तीन मार्च को एनडीए की होने वाली बैठक में अगर कोई भी व्यक्ति नहीं आता है तो वो देशद्रोही होगा। मतलब तीन मार्च को पटना के गांधी मैदान में बीजेपी के प्रचार मंत्री नरेंद्र मोदी की रैली है और उस नरेंद्र मोदी की रैली में नहीं आने वाले व्यक्ति को गिरिराज सिंह ने कहा है कि वो इस देश के देशद्रोही होंगे। अब आप सोच सकते हैं कि इस देश के लिए जवान मज़बूत है, इस देश के लिए सबसे पहले जवान है, लेकिन बीजेपी के लिए सबसे पहले अपना बूथ है। और इसका हैशटैग भी जो इस कार्यक्रम का लिखा था कि मेरा बूथ मेरा सबसे मज़बूत। आप इस चीज़ को सोच सकते हैं कि जहाँ देश ने ये पहली बार देखा होगा कि उसका प्रधानमंत्री जहाँ सेना की एक जाबाज जवान गायब है और उसके बावजूद भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है अपने बुत को मज़बूत करने में लगे हुए थे। ठीक कह रहे हैं नरेंद्र मोदी की सरकार के द्वारा एक जो विज्ञापन आजकल चलाया जा रहा है कि मोदी है तो मुमकिन है, तो मतलब ये साफ़ हो चुका है कि सेना के चौवालीस जवान मरे, चाहे सेना के जवान लापता हो जाए, चाहे पूरी जवान हमारे बीच से चले जाए, लेकिन अगर बीजेपी है, नरेंद्र मोदी है, तो प्रचार भी मुमकिन है। जिस दिन पुलवामा का आतंकी हमला हुआ, उस दिन भी बीजेपी की सरकार के जो नेता लोग हैं, उनके द्वारा लगातार जब देश गमहीन माहौल में था, जब देश शोक मना रहा था, देश के आँसू बहा रहा था, देश अपने 40 जवानों की शहादत का बदला लेने की मांग कर रहा था, तब देश के राष्ट्रीय पार्टी बीजेपी के नेता वोट मांगने की अपनी तैयारी कर रहे थे। और आप अलग अलग बीजेपी के जो नेता है उनके बयान सुन लीजिए, उन्होंने ये साफ़ कर दिया है कि हम लोगों को हम लोगों को किसी भी चीज से कोई मतलब नहीं है, हमारे को सिर्फ और सिर्फ अपनी राजनीति से मतलब है। सब विपक्षी दल एकजुट होकर ये कह रहे हैं कि सरकार को राजनीति नहीं करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, हम सेना के साथ खड़े, लेकिन बीजेपी को सिर्फ और सिर्फ अपनी चीज से मतलब है और वो है उसका प्रचार करना। साथियों, आरक्षण की जो सर्जिकल स्ट्राइक है आरक्षण पर की जा रही है, आपकी 10 लाख जो रोजगार है उस पर सर्जिकल स्ट्राइक की जा रही है। आप खुद देख सकते हैं जो भारत की सरकार है, भारत की जो सरकार है वो जो श्रवणों को 10 परसेंट आरक्षण दिए गए उसको आर्थिक आधार पर दिया गया आरक्षण समझते हैं, और जो S C S T OBC को दिया गया आरक्षण है उसको क्या समझते हैं, हेरात और भीख समझते हैं। आप खुद समझ सकते हैं कि किस प्रकार से आप लोगों का जो वोट है उसको गुमराह करने की पूरी पूरी कोशिश की जा रही है। आपकी सेना के ऊपर आपके जवान मर रहे हैं, उनकी सर्जिकल स्ट्राइक करवाई जा रही है, और देश के अंदर जो संवैधानिक संस्थाएँ हैं वो S C S T OBC के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक करने के अंदर लगी हुई है। आपके जो अधिकार छीनते हैं और दरअसल उसी को ही सर्जिकल स्ट्राइक कहा जाता है। बीजेपी और आरएसएस का सेना की आड़ के अंदर जो दुरुपयोग करने का ये लोग जो काम कर रहे हैं, इससे ये साफ़ नज़र आता है, इस देश का हर व्यक्ति आज सेना के साथ खड़ा है, इस देश का प्रत्येक व्यक्ति देश के साथ खड़ा है, पाकिस्तान के खिलाफ खड़ा है, लेकिन मेरा देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने बुत पे मज़बूत करने में लगे हुए हैं। ये इस देश के लिए कितना बड़ा खुद बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने आज ट्वीट करके कहा था कि इससे बुरा कभी नहीं हो सकता, इससे दुर्भाग्यपूर्ण भी कुछ नहीं हो सकता कि आज इतने खराब माहौल के अंदर भी बीजेपी के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने बूथ के कार्यकर्ताओं को, अपने वर्कर्स को संबोधित करने में लगे हुए हैं। इससे बड़ी शर्मनाक और कुछ स्थिति नहीं हो सकती। मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, लेकिन जागते रहिए, सचेत रहिए, उठते रहिए और हमारे साथ खड़े रहिए। जय भीम, जय भारत।
आप हमारे चैनल Ambedkarite People's Voice को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए और पाइए हर वीडियो की नोटिफिकेशन।